फ्रेंड्स आज हम एक ऐसे ओस्दिये ट्रीकी बात करेंगे जो मनुश्यों और पस्ष्वों दोनों के लिए विशेश ओस्दिये उपयोग में इस्तमाल किया जाता है जिसको हिंदी में कमीला या कपिला कहते हैं साइंटिफिकली इसको मेलोटस फ्लीपिंसिस के नाम से जाना जाता है पस्ष्यमुत्र प्रदेश के कुछ किसानों से हमारे पास फीडबैक मिला किसर पस्ष्वों के चिकित्सा के लिए भी कुछ पौधे बताईए तो आज हम कमीला को पस्ष्वों वे मनुश्यों के रोगो के निवारन के लिए किस परकार से इस्तमाल करते हैं इसके बारे में बताएंगे यह है चार से छे मीटर उचाई का होता है इसको स्रब की केटेगरी में डाला गया है 1000 मीटर अबव दसी लेवल तक इसको कल्टिवेट किया जा सकता है ट्रोपिकल और सब ट्रोपिकल क्लाइमेट्स में जैसा कि आप देख रहे हैं इस समय इसमें inflorescence आ रहा है panical inflorescence इसके अंदर होता है panical racin इसके leaves में alkaloids पाए जाते हैं इसका जो यह immature stage में inflorescence की जो इस्तिती है इसके बाद यह जब बड़े होंगे तो एक slimy material इस fruit के अंदर होता है और इसका जो बीज होता है वैब बाय बिडंग के बीज के जैसा होता है गुण और धर्म बाय बिडंग से इसके काफी समान है लेकिन बाय बिडंग इससे प्राप्त नहीं किया जाता बाय बिडंग का family और species दोनों अलग हैं laws बायभिदंग एंबेलिय रैब्स होता है जो कि मिरशिनाशी फैमिली का है और कपीला जिसको मेलोट्रस फ्लिपैन्स कहते है यह यूब़िसी फैमिली का है अधिकतर जो यूब़िसी फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं उन मैं पर-गेटिव प्रोपर्टीज पाई जाती हैं इस प्लांट का लीव्ज आप देख रहे हैं, इसकी जो च्छाल है बार्क और जो इसका जो फ्रूट है, उसका स्लाइमी मैटीरियल और सीड से प्राप्त होने वाला असेंसिल ओईल अपने विभिन प्रकार के ओस्दिये गुणों में यूज में आता है। अब पहले मनुश्यों के लिए बात करें, तो देखा गया है कि पितज गुल्म जो होता है, इसमें इसके लीव्ज का डिकॉक्षन साधान रूप से आप दे सकते हैं, इसके साथ साथ इंदर लुप्त जिसमें सर के उपर से बाल उड़ जाते हैं, उसके इसमें क्या कर सकते है इसके जो राइपन्ड फ्रूट होते हैं, उससे हमें तिल के तेल में सिद्ध करके एक ओईल तयार करना है, और उसको देरे-देरे अपने लगाना है, अपलाई करना है, देरे-देरे क्या देखेंगे, कि जहां से बाल उड़ गए थे, वो दुबारा आ जाते हैं, यह फ्ल विशecause बात यह है, कि excess मात्रा में लेने से, यह ऐ शलाइ-वेशन और परगेशन को बढ़ा देता है, तो मात्रा लिमिटेड लेनी चाहिए, अब हम पस्वों की बात करें, तो पस्वों में जो मोसम बदलता है, ऐसे ही इंसानों में जो मोसम बदलता है, तो वात और पित के जो disorders होते हैं वात और कफ के, माफ कीजिए, वात और कफ के जिसको VTATED वाता और कफा disorders कहते हैं उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है इसका जो essential oil है वो antifungal activity जिसमें होती है इसके fruit में antioxidant potential होता है इसके leaves के decoction में antimicrobial, anticancerous, antiviral potential पाया गया है इसको कुम-कुम भी कहा गया है natural color इससे तयार किया जाता है अब market में synthetic आ गए हैं जिसके जैसे इनका चलन कम हो गया है लेकिन और जोप योग इसके आभी भी बहुत है पस्वों में क्या होता है कि flatulence की समस्षा जिसको आफारा कहते हैं उसमें इसके साथ साथ पस्वों में देखा गया है कि पस्वों सांथ हो जाते हैं धीरे-धीरे उनकी movements कम होती जाती है वो चारा या भुसा कम खाना स्टार्ट कर देते हैं उस अवस्था में भी इसका सुखा के इसका जो ये एपिकल पोर्शन है इसको सुखा के आप रख लीजिये और इसका धुमन देना होता है धुमन मातर देने से पसु जो दो तिन वार धुमन आप दीजिये पसु ठीक हो जाते हैं और भूसा चारा खाना स्टार्ट कर देते हैं इसका जो करंज के तेल में सिद्ध किया हुआ तेल है वे घाव को भरने में भी इस्तिमाल किया जाता है पसुओं के घाव भरने में इसका इस्तिमाल किया जा सकता है मनुश्यों में भी इसका उप्योग वरन रोपन में किया जाता है यह है बहुत ही उप्योगी प्लांट है इसका हमें अच्छे से पहले इसको आडेंटिफाई करके ही उप्योग में लाना चाहिए पश्ची मुत्र प्रदेश में हर्द्वार उत्राखंड बहुत कॉमन यह पाया जाता है गंग नहर जो है इसके दौनों तरफ यह लगा हुआ है हर्द्वार से लेके मेरट तक exploration के समय हमने इसको पाया चार से शे मीटर तक इसकी उंचाई हो जाती है इसमें एलकलोईड, ग्लाइकोसाइड, कुमेरिन, स्टैनिन, रोटलेरिन, आईसो रोटलेरिन इस तरह के बहुत कैमिकल कॉंस्टेंट्स भी पाया जाते हैं मात्रा का विश्यस ध्यान रखना है लेती समय, किटनी का स्टोन भी हो उसको भी ये ब्रेक कर देता है, इसलिए लिव्स को इस्तमाल किया जा सकता है वन टू टू लिव्स का डिकॉक्शन बना सकते हैं, बार्क का पाउडर रख सकते हैं बना के और जैसा कि पहले बता चुके हैं, पसुओ में धूमन के माध्यम से अफारा की जो समस्या है उससे निजात पाया जा सकता है धन्यवाद